और आईए अब आपको लिए चलते हैं पूरे के सेरम इंस्टिटूट हमाई सेयोगी पंकरज खेल कर आपको दिखाएंगे वैक्सीन की लेबलिंग पैकेजिंग से लेकर ट्रांस्पोर्टेशन की पूरी प्रक्या देखिए एक्स्क्लूसिव रिपोर्ट EUA मिलने के बाद सीरम इंस्टिटूट को वैक्सीन लोगों तक पहुचाना है और इसके लिए यहां हडबसर के सीरम फार्मा पार्क में किस तरह से लेबलिंग और पैकिंग का काम हो रहा है यह जानने की कोशिश हम करेंगे यहां आज तक आया हुआ है हडबसर इलाके में सीरम इंस्टिटूट में आप देख सकते हैं कि महाराष्ट्र पुलीस थेना कियो हुए है अती दक्षता विभाग बन गया है यह पूरा इलाका तक्रीबन शे करोड डोजेज यहां पर तयार है ऐसा कहा जा रहा है आगे क्या होने वाला है ट्रांस्पोर्टेशन कैसा होगा यह जानने की कोशिश करते हैं इंडिया के कोल स्टोरेज में तक्रीबन फिफ्टी टू सिक्स्टी मिलियन याने पांच से छे करोड दोजेश तयार है अब वो कोल स्टोरेज से यहां पर यह वैक्सीन के बॉटल्स छोटी यहां पहुंचाई जा रही है अत्या धुनिक मशीन है जिस पर प्रती मिनिट पां के शाुदर और ओढका वर्व gea तो भी वोो बक्सीन किनारे कर दी है उसके बाद तो मैन्यूलि रैक्टिफाइख किया जाता है और फिर वो पैकिंग में जाती है तो यहां पर टैन का एक रोव बनता है इसमें पार्टिशन इंसर्ट होता है में युपर फूरा वाएक बॉरा छो इसको फिर अनुडर पार्टिशन रखते हैं कि दो कि इच और फॉर। सब बॉडल के बीच में कंटेनर के बीच में पाटीसन रहता है तो उसको प्रोटेक्शन मिलता है और यहां पर देखो आप हाई-स्पीड कैमेरा सिस्टम से हो कैमेरा स्केन करता है कि भी 50 वायल अंदर है कि नहीं है अगर 50 वायल अंदर नहीं रहेगी या कलर कैप भी डिफे अपन होता है अपन होने के बाद बॉक्स के अंदर एक साइड से पूरा वायल्स जो 50 वायल्स है और इसके अंदर जो पी आयल चाहिए अपने को